Myself Dr. Sachin Goswami welcome you on my YouTube channel Dr. Sachin Goswami's English classes. आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ an elegy written in a country churchyard by Thomas Gray. First of all, before starting this poem, I would like to tell you that this poem is an elegy. अब ये एलेजी क्या होती है ये मैं आपको बता देता हूँ। एलेजी एक शोक गीत होता है जिसको किसी की मृत्यु पर लिखा जाता है। तो एलेजी क्या होता है? एलेजी एक शोक गीत होता है जिसको किसी की मृत्यु पर लिखा जाता है। So elegy is a sad song that is composed on the death of someone near, dear और the closer one. And if we talk about the kinds of elegy, there are three kinds of elegy. Number one, personal, number two, impersonal, and number third, pastoral. Personal elegy क्या होती हैं? जब कवि अपने किसी नियर डियर की मृत्यु पर लिखता है, अपने दोस्त की, परिवार वाले की, किसी की मृत्यु पर लिखता है तो वो पर्सनल एलेजी कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल, टेनिसन की एक फेमस पोएम है ब्रेक ब्रेक ब्रेक, वो पर्सनल एलेजी है जो टेनिसन ने अपने दोस्त आर्थर हेनरी हेलम की मृत्यु पर लिखी थी। इसके साथ इम्पर्सनल एलेजी आ जाती है जब कवि किसी पर्सनल जो है पर्सनल टच पर नहीं लिखता है, किसी अपने नियर डियर पर नहीं लिखता है, लेकिन वो ऐसे शीर्षक पर लिखता है, ऐसे विषय पर लिखता है जिसका ह्रास हो चुका है, जो समाज से घट रहा है, लेकिन समाज के लिए बहुत अनिवार्य है। एक ऐसा वो व्यक्ति भी हो सकता है, ऐसी वस्तु भी हो सकती है, कुछ भी चीज़ हो सकता है, मतलब उसकी मृत्यु पर लिखे जाने वाला गीत इम्पर्सनल कहलाता है। For example, Dover Beach by Matthew Arnold. Matthew Arnold की कविता डोवर बीच जो है वो इम्पर्सनल एलेजी ही है, क्योंकि उसमें क्या है, loss of faith, loss of nature, loss of religion की वो बात करता है कि क्योंकि समाज से ये सभी चीज़ें घट रही होती हैं। अब बात हम करते हैं पेस्टोरल एलेजी जो आपके कोर्स में लगी हुई है, an elegy written in a country churchyard. मैंने आपको पहले भी कहा था, मैं आपको इस तरह से पढ़ाऊँगा कि आपके जो मार्क्स हैं वो अच्छे आ सकें। और एक्सप्लेनेशन में क्या होता है, आप रटा रटाया चीज़ें लिखते हैं। अरे चीज़ें वो लिखो जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो दूसरों दूसरे स्टूडेंट्स से डिफरेंट भी हैं। अब जैसे कि an elegy written in a country churchyard, आप उसमें पॉइंट में लिखे आते हैं एक्सप्लेनेशन के जो क्रिटिकल नोट होता है उसमें आप ये लिख के आइए कि it is a kind of elegy, ये एक एलेजी है। और दूसरा पॉइंट आप ये लिख दीजिए कि ये पेस्टोरल एलेजी है। पेस्टोरल एलेजी जिसको गडरियों का शोक गीत भी कहा जाता है। पेस्टोरल एलेजी में क्या होता है, ये पर्सनल भी हो सकती है, इम्पर्सनल भी, लेकिन इसमें एक टच होता है विलेज का। मतलब इसमें दिखाया जाता है जी जानवरों को, जीव जंतुओं को, गांव के दृश्य को, इस तरह का माहौल इसमें क्रिएट किया जाता है पेस्टोरल एलेजी में। तो भेड़ बकरियों का जिक्र होना, उनकी इमेजेस होना, तो एक रस्टिक एनवायरनमेंट, रस्टिक पिक्चर और पिक्टोरियल आर्ट का यूज़ बहुत ज़्यादा इसमें किया जाता है। पिक्टोरियल आर्ट वो होती है जहाँ पर हमें शब्दों को पढ़ने में ऐसा लगता है जैसे मानो वो चल रहे हों। तो ये भी आप क्रिटिकल नोट में आप ज़रूर लिख कर आएँ कि it is a kind of pictorial art, this poem is a kind of pictorial art, या फिर the poet has beautiful use pictorial art in this poem. तो पिक्टोरियल आर्ट का भी इसमें बहुत अच्छा यूज़ है। तो ये इस तरह से आप लिख के आ सकते हैं। थॉमस ग्रे के बारे में मैं बता देता हूँ थोड़ा सा कि ये 1716 में इनका जन्म हुआ था और ये एक बहुत ही फेमस ट्रांजिशनल पोइट कहलाते हैं। और इनके जो फादर थे उनका नाम फिलिप ग्रे था और इनकी मदर का नाम डोरोथी था। ये जो थॉमस ग्रे थे, इन्होंने इनको भी स्टार्टिंग से ही जो पोइट्री थी उसको लिखने का शौक था फ्रॉम हिज अर्ली चाइल्डहुड। अपने बचपन से ही कह सकते हैं कि बचपन से ही इनको कविताएं लिखने का शौक था। और स्पेशली ये जो कविताएं लिखते हैं उन कविताओं में एक इम्पैक्ट, जैसा कि मैंने बताया, नेचर का देखने को मिलता है। लेकिन इनकी नेचर वर्ड्सवर्थ वाली नेचर नहीं है। वर्ड्सवर्थ क्या करते हैं, वो रियलिस्टिक पिक्चर को रिप्रेजेंट करते हैं और हैप्पी मूड में प्रेजेंट करते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है, ग्रीफ के साथ नेचर को रिप्रेजेंट किया जा रहा है। तो वो हमें elegy written in a country churchyard में देखने को मिलता है। अब ज़्यादा देर ना करते हुए मैं आ जाता हूँ लाइन टू लाइन्स एक्सप्लेनेशंस पर, आपको इसको क्लियर कर देता हूँ। The curfew tolls the knell of parting day. The poem starts with very beautiful figure of speech, onomatopoeia. ये अगर पैराग्राफ आता है तो आप इसमें लिखिए कि ओनोमोटोपोइया का यूज़ किया गया है। पोएम ओनोमोटोपोइया से स्टार्ट होती है जो कि एक फिगर ऑफ स्पीच है। और कवि इसमें क्या कहता है, घंटियों का बजना दिन के समाप्त होने का संकेत दे रहा है। अब इसको थोड़ा सा समझाने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, ये जो कवि है ये एक churchyard में बैठा हुआ है। जैसे कि आप कविता का नाम सुन रहे होंगे, elegy written in a country churchyard. Churchyard जो कब्रिस्तान का पीछे का हिस्सा है, जो कब्रिस्तान है जहाँ पर मुर्दों को दफनाया जाता है, चर्च के पीछे का हिस्सा है ये। तो वहाँ पर कवि बैठा हुआ है, अकेला बैठा हुआ है। और आज वो वहाँ पर क्यों है? जो गांव वाले, जो बेचारे गरीब गांव वाले विलेजर्स, जिनकी मृत्यु हो चुकी है, जिन्होंने अपने जीवन में बहुत कठिन परिश्रम किया, आज वो जीवित नहीं है, तो उनकी मृत्यु का शोक करने के लिए वो उनके पास बैठा हुआ है। उसको लगता है कि एक दिन उसकी भी मृत्यु होगी। तो अगर आज उसने जो गांव वाले जो मृतक व्यक्ति हैं उनके साथ उनका साथ नहीं दिया तो कल उसके साथ कौन होगा। तो यहाँ पर इस वजह से और गांव वालों के जो मृतक व्यक्ति हैं उनके दुख को शेयर करने के लिए वो churchyard में बैठा हुआ है। और यहाँ पर केवल और केवल कुछ सेलेक्टेड पैराग्राफ्स ही आपके कोर्स में लिए गए हैं। ये बहुत लॉन्ग पोएम है लेकिन आपके कोर्स में इसको शॉर्ट कर दिया गया है। The lowing herd went slowly over the lea. सबसे पहले the curfew tolls knell of the of the parting day, घंटियों का बजना दिन के समाप्त होने का संकेत देता है। कर्फ्यू टोल्स घंटियों का बजना, पार्टिंग डे दिन का समाप्त होना, तो कहने का मतलब शाम का दृश्य है, ये दिन ढल रहा है। The lowing herd wind slowly over the lea, और जो लोइंग हर्ड है, जो पशुओं का रंभाता झुंड है। अब ये कौन से पशु हैं? जो ये मवेशी होते हैं, जैसे भेड़ बकरियां। मैंने आपको पहले भी बताया था पेस्टोरल एलिजी में इन जीव जंतुओं का जिक्र जरूर आता है। तो ये जो भेड़ बकरियां हैं ये भी अपने चारागाह से लौट रहे हैं। कहने का मतलब ये अपने अपने शेल्टर्स में जा रहे हैं। जो भी ये जी, जो ये जानवर हैं ये अपने जो चारागाह से लौट रहे हैं। द प्लोमैन, प्लोमैन मतलब किसान, farmer, homeward plods his weary way, वो भी अपने घर की तरफ धीमे धीमे थके हुए कदमों से आगे बढ़ रहा है। किसान भी अपने घर की तरफ आगे बढ़ रहा है। And leaves the world to darkness and to me, और वो कहता है कि अब वो इस संसार को, इस स्थान को अंधेरे के लिए छोड़ जाएंगे और मेरे लिए। कहने का मतलब the poet will stay in the darkness tonight, आज की रात कवि अंधेरे में ही ठहरेगा। तो यहाँ पर मैं इस पैसेज को क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर क्या कहा गया है, यहाँ पर केवल एक पिक्टोरियल आर्ट का यूज़ किया गया है, एक ब्यूटीफुल बैकग्राउंड दिखाया गया है और क्या बताया गया है कि जो घंटियों का बजना है दिन के समाप्त होने का संकेत दे रहा है, और ये जो घंटियों की आवाज़ है चर्च से आ रही है, और जो पशुओं का जो, जो रंभाता झुंड है वो भी अपने चारागाह से लौट रहा है, और किसान जिसने पूरे दिन बड़ी मेहनत की है और मेहनत करने के बाद में वो भी थके थके कदमों के साथ अपने घर को जा रहा है, और अब केवल अंधेरा रह जाएगा। और आज इस अंधेरे में कवि ने निश्चय किया है कि वो आज वहीं ठहरेगा। Beneath those rugged elms that use trees shade, उन चीड़ के वृक्ष के पास के नीचे जो एल्म्स ट्री होते हैं उनके नीचे जो देवदार और चीड़ का वृक्ष होता है, दैट यूज ट्री शेड, सदा बाहर के पेड़ की छाया के नीचे, मतलब वहाँ पर उसने डिस्क्राइब किया है नेचर को कि वहाँ पर एम्स ट्री है, यूज ट्री है, तो उनकी छाया के नीचे कवि बैठेगा।
Where heaves the turf in a many mouldering heap, जहाँ पर मिट्टी जो है उसका ढेर लगा हुआ है, ऊपर की तरफ घास से उभरी हुई जो मिट्टी है उसका ढेर लगा हुआ है। Each in his narrow cell for ever late, each मतलब प्रत्येक, नैरो सेल पतली सी गली में, एवर लेट हमेशा के लिए आराम कर रहा है, सोया हुआ है। कौन आराम कर रहा है, कौन सोया हुआ है, ये जानना होगा। और यहाँ पर जो नैरो सेल है ये कब्र को कहा गया है, जो पतली सी गली है, संकरी सी गली है, ये कब्र को कहा गया है कि हर कोई जो है वो आराम कर रहा है अपनी छोटी सी कब्र में। और कौन? The rude forefathers of the hamlet sleep, जो गांव के रूड फोर फादर्स है। रूड का मतलब होता है असभ्य, यहाँ पर असभ्य से नहीं है, यहाँ पर है अनएडुकेटेड से, सिंपल से, जो बेचारे जो अशिक्षित और साधारण से किसान हैं। हैमलेट, हैमलेट मतलब गांव, विलेज, वो सो रहे हैं, वो आराम कर रहे हैं। कहाँ आराम कर रहे हैं? वो अपनी कब्र में आराम कर रहे हैं। गांव के जो बेचारे साधारण से किसान हैं वो अपने कब्र में आराम कर रहे हैं, जो अब जीवित नहीं हैं। लेकिन कवि ये नहीं कहता कि वो मर चुके हैं, वो कहता है कि वो आराम कर रहे हैं, आराम से लेटे हुए हैं, बल्कि वो सो रहे हैं। और कहाँ सो रहे हैं? अपनी कब्र में सो रहे हैं। The breezy calls of incense breathing morn, the breezing call, the breezy call of incense breathing morn, जो ठंडी ठंडी हवा होती है सुबह की, इंसेंस ब्रीदिंग मॉर्न, बड़ी सुगंधित हवा होती है जब वो सुबह के समय चलती है। The swallow twittering from the straw built shed, और चिड़िया चहचहाती है, कहाँ से? अपने घोंसले से निकलकर चिड़िया चहचहाने लगती है सुबह के समय। The cock shrill clarion on the echoing horn, मुर्गा भी तेक, बिल्कुल तेजी की आवाज़ से, तीखी आवाज़ से बाग देने लगता है। ये सभी चीज़ें किसका प्रतीक हैं? ठंडी ठंडी हवा का चलना सुगंधित, ये सुबह होने का प्रतीक है। चिड़ियों का चहचहाना सुबह होने का प्रतीक है। मुर्गे का बाग देना सुबह होने का प्रतीक है। और ये सभी चीज़ें व्यक्ति को उठाने का काम करती हैं। लेकिन कवि यहाँ पर क्या कहता है? No more shall rouse them from their lowly bed, लेकिन इनमें से कोई भी चीज़ उन्हें उनके आरामदायक बिस्तर से नहीं उठा पाएगी। उनका आरामदायक बिस्तर क्या है? कब्र है, जिसमें वो आराम कर रहे हैं। उनसे कोई भी चीज़ उनको ये नहीं उठा पाएगी। आपने जनरली देखा होगा जो अमीर लोग हैं वो गरीबों का मजाक बनाते हैं, उनकी महत्वाकांक्षाओं का मजाक बनाते हैं, उनके त्योहारों का मजाक बनाते हैं। तो यहाँ पर क्रिटिसाइज पोइट ने किया है उन्हीं अमीर लोगों को, और किस तरह से किया है ये देखिए लाइन में, let not ambition mock their useful toil, हमें उनकी मेहनत का, जो उनके कठिन परिश्रम, टॉयल होता है, उनका जो कठिन परिश्रम होता है, और मोक मतलब हंसना, मजाक बनाना, हमें उनके कठिन परिश्रम का मजाक नहीं बनाना चाहिए। Their होमली जॉयस, उनके घरेलू आनंदों का मजाक नहीं बनाना चाहिए। You know, आपने देखा होगा बहुत से लोग जब गरीब किसी चीज़ को एंजॉय करता है तो उसकी बातों पर वो हंसते हैं, उसका मजाक बनाते हैं। सपोज़ करो एक गरीब है, उसके घर में उसकी बेटी का जन्मदिन है और बेटी का जन्मदिन है तो वो क्या करता है, अपने बेटी के जन्मदिन पर उसके पास केक लाने के लिए पैसे नहीं है। बेटी कहती है पापा पापा मुझे केक चाहिए, प्लीज़ केक कटवा दो। केक लाने के लिए पैसे नहीं है तो वो बेचारा मेहनत करके वो एक पेस्ट्री का जुगाड़ कर लेता है और वो एक पेस्ट्री जो है अपनी बेटी को कटवाता है। लेकिन उधर बराबर में लगा हुआ एक घर है और उस घर की छत से कुछ लोग झांकते हुए जो कि अमीर हैं वो देखते हैं कि वो क्या हो रहा है वहाँ पर। तो वो देखते हैं कि वहाँ पर एक पेस्ट्री को कटाया जा रहा है तो वो उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं, अरे वाह बर्थडे मनाया जा रहा है, बर्थडे, अरे वाह केक तो तुम्हारा बहुत बड़ा है, इतना बढ़िया, इतना बड़ा केक, शानदार केक है भाई। और वो उस लड़की से भी कहते हैं भाई केक बहुत बढ़िया लगा हमें तुम्हारा। तो ये क्या है? ये क्रिटिसाइज़ करना है, गरीब के आनंद का मजाक बनाना है, क्योंकि वो गरीब उस पेस्ट्री में भी खुश था, उसकी बेटी उस पेस्ट्री में भी खुश थी। लेकिन अमीर लोग क्या करते हैं? अमीर लोग इसी तरह से मजाक बनाते हैं। और मैं सभी अमीर की बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ सेलेक्टेड अमीर्स होते हैं जो इस तरह का करते हैं, जो रिच पीपल होते हैं। तो यहाँ पर वो यही कहता है कवि, देयर होमली जॉयस, उनके घरेलू आनंदों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। एंड डेस्टिनी ऑब्स्क्यूर, जो उनकी तकदीर में लिखा हुआ है उनका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। Nor grandeur here with a disdainful smile, और ना ही अपनी शान शौकत के कारण, मतलब हम बहुत ग्रैंड्योर हैं, बहुत स्पेसिफिक हैं, ये सोचकर विद डिसडेनफुल स्माइल उनको तिरछी सी मुस्कुराहट नहीं देनी चाहिए। कहने का मतलब उनके साथ घृणात्मक व्यवहार नहीं करना चाहिए। डिसडेनफुल स्माइल, घृणात्मक व्यवहार। आपने देखा होगा तिरछी सी मुस्कुराहट देकर लोग निकल जाते हैं। तो वो यही कहता है उनके साथ घृणात्मक व्यवहार इस प्रकार का नहीं करना चाहिए। The short and simple annals of the poor, वो जो बेचारे गरीबों की छोटी सी और साधारण सी सिंपल सी प्यारी सी जिंदगी है उसका मजाक नहीं बनाना चाहिए। The boast of heraldry, the pomp of power, ऐसे लोग जो अपनी हेराल्ड्री मतलब जो उनका वंश होता है, उनके अपने वंश पर बहुत इतराते हैं कि मैं इस कुल में जन्मा हूँ, मेरा जो परिवार है, मेरे बाप दादा ये हैं, मेरे पापा ये हैं, तो इस तरह से वो करते हैं। तो कुछ लोग अपने परिवार अपने वंश की सेखी मारते हैं। द पोम्प ऑफ पावर, तो कुछ लोग क्या करते हैं, शक्ति का दिखावा करते हैं। All that beauty and that wealth ever give, और कुछ लोग अपने पैसों पर इतराते हैं और कुछ लोग इतराते हैं अपनी संपदा पर इतराते हैं, सौंदर्यता पर इतराते हैं।
Awaits like the inevitable hour, लेकिन इनका एक चीज इंतजार करती है। इनविटेबल आवर मीन्स मृत्यु, जिसको टाला नहीं जा सकता। मृत्यु इन सभी का इंतजार करती है। The paths of glory lead but to the grave, गौरव का रास्ता आगे तो लेकर जाता है, लेकिन लेकर कहाँ जाता है? बट टू द ग्रेव, कब्र में लेकर जाता है। कहने का मतलब आपके पास कितनी ही शान शौकत क्यों ना हो, कितने ही अच्छे कुल में क्यों ना जन्मे हो, कितना ही पैसा क्यों ना हो, कितनी ही सुंदरता क्यों ना हो, कितनी ही संपदा क्यों ना हो, लेकिन मृत्यु एक दिन आएगी और आपको लेकर जाएगी। और कहाँ लेकर जाएगी? कब्र में लेकर जाएगी। और कब्र का मतलब अपने अपने जो रिलीजन है उसके अकॉर्डिंग आप लगा लगा लीजिए, मिट्टी में मिल जाने से है कि एक दिन मिट्टी में मिल जाना है। गौरव का रास्ता हमें आगे लेकर जाता है, लेकिन लेकर कहाँ जाता है? कब्र में लेकर जाता है। आप कितना ही कुछ लाइफ में क्यों ना कर लें, आप कितने ही बड़े इंसान क्यों ना बन जाएं, कितना ही हम एक हैस-, जो एक हैसियत होती है उसको क्यों ना प्राप्त कर लें, लेकिन ये गौरव का रास्ता हमें तरक्की देगा, आगे ले जाएगा, आगे ले जाएगा। लेकिन एक दिन वक्त ऐसा आएगा जब हमें मरना होगा, मृत्यु आएगी। तो गौरव का रास्ता आगे तो लेकर जाता है, लेकिन कहाँ लेकर जाता है? कब्र में लेकर जाता है। तो ये मैसेज मेन है। लास्ट लाइन में सारा निचोड़ है इस कविता का कि the paths of glory lead but to the grave. गौरव का रास्ता आगे तो लेकर जाता है, लेकिन कब्र में लेकर जाता है। लेकिन साथियों, ये सोचकर हम काम करना नहीं छोड़ सकते। ये तो केवल एक पोयम है जिसमें उसने शोक गीत लिखा है, लेकिन हमें तो अपनी मंजिलों को पाना है। मृत्यु, मृत्यु तो सार्वभौमिक सत्य है, क्या डरना उससे। एक दिन आनी है तो आएगी। तो चलो अपनी मेहनत करते हैं और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। और दोस्तों, अगर आपको मेरे ये पढ़ा हुआ अच्छा लगा हो और ये वीडियो पसंद आई हो और आपने अभी तक भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो I just request you to subscribe my channel and please do not forget press to press the bell icon while subscribing this channel so that you may get regular updates. Please like, share and comment also. Thank you very much. Yours, Dr.SGoswamiclasses.